वेल, दोस्तों Bigg Boss season 16 के घर के अंदर आने वाले एपिसोड में क्या होगा? आने वाले एपिसोड में कौन कौन नॉमिनेट होने वाला है नॉमिनेशन की प्रक्रिया के दौरान और कौन सा कंटेस्टेंट वो है जो कि इस हफ़्ते बेघर हो सकता है और साथ ही साथ नॉमिनेशन की प्रक्रिया के दौरान घर वालों को क्या करना होगा, ये सारी की सारी बातें पूरे विस्तार से बताएँगे दोस्तों आज के खास रिपोर्ट में। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel quick TV news को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आपको बताना चाहते हैं Bigg Boss के एक्टिविटी एरिया को जो है एक अलग तरीके का वहाँ माहौल और सेटअप जो है वो तैयार किया हुआ होगा, जहाँ पर कंटेस्टेंट्स को आ, तलवार लेकर जो है किसी दूसरे कंटेस्टेंट के पीठ पीछे जो है वो वार करके उनको नॉमिनेट करना होगा। आपको बताना चाहते हैं दोस्तों नॉमिनेशन की प्रक्रिया जो है काफ़ी मतलब अलग तो रही, लेकिन इस नॉमिनेशन के प्रक्रिया के बाद घर से बेघर होने के लिए कौन कौन नॉमिनेट हुआ? तीन सदस्य जो है वो नॉमिनेट हुए घर से बेघर होने के लिए। उनमें से पहला कंटेस्टेंट का नाम है सुम्बुल तौकीर खान, जिनके पीठ पीछे जो है छह मतलब तलवार जो है वो पूरी तरह से लगा हुआ था। इसके बाद दूसरी कंटेस्टेंट है अर्चना गौतम। अर्चना गौतम के पीठ पर भी तीन मतलब छह जो तलवार है वो लगे हुए थे। और इसके बाद और एक कंटेस्टेंट सौंदर्या शर्मा थी। सौंदर्या शर्मा के पीठ पीछे जो है वो भी ती मतलब वो भी छः जो मतलब मतलब पाँच जो है तलवार जो है वो लटकी हुई थी। अब इसका मतलब ये है कि घर वालों ने नॉमिनेट किया। अब आपको यहाँ बताना चाहते हैं दोस्तों, सुम्बुल तौकीर खान को यहाँ सबसे बड़ा झटका क्यों लगा? तो सुम्बुल को झटका इसलिए लगा क्योंकि सुम्बुल तौकीर खान ने वो ये देखा कि यहाँ पर उनके साथ जो हमेशा थे उन लोगों ने ही सुम्बुल को नॉमिनेट किया, उन लोगों ने ही सुम्बुल तौकीर खान को धोखा दिया और सुम्बुल तौकीर खान के पीठ पीछे जो है वो वार किया। और कुछ लोगों के नाम तो सामने आ रहे हैं जिसमें एमसी स्टेन हैं और बाकी के सारे के सारे घर वाले हैं। और आपको बताना कुल छः सदस्य ने नॉमिनेट किया। अब इसके बाद आपको बताना चाहते हैं किसका ज़्यादा चांसेस है। तो Bigg Boss के मेकर्स ने जानबूझकर तीन सदस्यों को जो है वो नॉमिनेशन में डाला है। इसका मतलब पिछले हफ़्ते जो है नॉमिनेशन नहीं हुआ था, तो इस हफ़्ते हो सकता है दोस्तों नॉमिनेशन हो जाए। और नॉमिनेशन हो जाए तो हो सकता है कोई चौंकाने वाला इविक्शन, मतलब नॉमिनेशन नहीं, कोई इविक्शन हो जाए, चौंकाने वाला इविक्शन हो जाए, जो कि आप सभी दर्शकों को हिला सकता है दोस्तों। अब इस नॉमिनेशन की प्रक्रिया के बाद जो है तीन सदस्य नॉमिनेट हुए थे और सुम्बुल तौकीर खान को यहाँ पर सबसे बड़ा झटका लगा दोस्तों। सुम्बुल तौकीर खान को यहाँ सबसे बड़ा झटका लगा क्योंकि सुम्बुल तौकीर खान को उम्मीद थी ही नहीं ना, जिस कंटेस्टेंट से यहाँ पर उन्हें नॉमिनेशन की नॉमिनेट कर सक मतलब जो नॉमिनेट किया उनसे तो कोई उम्मीद ही नहीं थी, लेकिन भी उन लोगों ने जो है वो नॉमिनेट किया, जिसके बाद सुम्बुल तौकीर खान को यहाँ सबसे बड़ा झटका लगा है दोस्तों।
सुम्बुल तौकीर खान को अब भी गेम समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ उनका इन्वॉल्वमेंट भी ज़्यादा नहीं है। अब हो सकता है कि उनका इविक्शन इस हफ्ते हो जाए। क्या कहते हैं आप, आपकी क्या राय है? Bigg Boss के मेकर्स ने इन्हें कोई जाल में फंसाया तो नहीं है? ये बात आप सभी दर्शक आप हमें अपने कमेंट के जरिए से बताएं, क्योंकि सौंदर्या तो पूरी तरह से लव एंगल में फंसी हुई है और उन्हें तो बाहर निकाल नहीं सकते। और दूसरा अर्चना की बात करें तो अर्चना गौतम वो खुद कंटेंट दे रही है शो को, ज़बरदस्त तरीके से कंटेंट दे रही है, और जो कुछ नहीं दे रहा है वो है सुम्बुल। सुम्बुल को पूरी तरह से डोमिनेट किया जा रहा है। तो अब आप क्या क्या कहना है इस पर कमेंट के थ्रू आप हमें ज़रूर बताएं।